नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त न्यूज़ बताने वाला हूं जिसकी हेल्प से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। ये जो न्यूज़ है आप लोगों को पता है वेदांता लिमिटेड के बारे में। जी हाँ, वेदांता की डीलिस्टिंग का जो प्रोसेस चल रहा था, वेदांता उसमें ऑलमोस्ट फेल हो गई है। ये न्यूज़ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और इन्होंने बहुत ज़्यादा चालाकी चली थी, रिटेल शेयर होल्डर को तो एकदम से फंसा लिया था इन्होंने, लेकिन LIC का साथ, जी हाँ, LIC के साथ की वजह से आज ज़बरदस्त Return यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। ऑलमोस्ट जो है 320 रुपये पर शेयर के हिसाब से LIC ने कहा है कि इतना तो होना ही चाहिए इसकी शेयर की कीमत, जबकि वेदांता के प्रमोटर ने फ्लोर प्राइस कितना बताया था, 87 रुपीज़। जी हाँ, और बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला था यहाँ पे रिटेल निवेशक को, लेकिन LIC ने यहाँ पे बचा दिया है। इवन शेयर प्राइस जो है ऑलमोस्ट अभी करंटली जो चल रहा था 120 रुपये पे चल रहा था, आप लोगों को पता है 120 की क्लोजिंग है लगभग इसकी, और 320, तो ये ऑलमोस्ट double से भी ज़्यादा, यानी कि 150% का Return मिल जाएगा आने वाले कुछ ही दिनों में। सोमवार को मार्केट ऑन होते ही लपक लीजिएगा आप इस शेयर को। और इवन यहाँ पे क्या मिल रहा है, dividend भी मिलेगा, dividend भी मिलेगा। Dividend किस तरह से मिलेगा, हिंदुस्तान जिंक ने जो वेदांता को dividend दिया है उसके अकॉर्डिंग शेयर होल्डर को dividend भी मिलेगा। एक्सपर्ट बता रहे हैं कि 12 रुपये पर शेयर के हिसाब से dividend भी मिल जाएगा, तो ये अच्छा खासा dividend होगा। और करंट मार्केट प्राइस 120 चल रहा है, तो आप लोग अगर कैलकुलेट करते हैं तो 10% की dividend yield, तो High dividend yield, Vedanta पहले से ही High dividend yield शेयर में आता है और अभी भी High dividend yield शेयर में ये रहेगा। तो कंप्लीट न्यूज़ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। 134 करोड़ शेयर चाहिए थे इनको कि बिडिंग हो जाए 134 करोड़ शेयर की, यानी कि 90% शेयर जो हैं हो जाएं बिडिंग के लिए चाहिए थे, जिसमें से कि ऑलमोस्ट 50% के करीब जो है वो वेदांता के प्रमोटर के पास ही है पहले से। तो इनको मार्केट से कितने चाहिए थे, 40%, जिसमें कि ये अचीव नहीं कर पाए हैं। कितने इनको मिल पाए, ओनली 125 करोड़ शेयर ही इनको मिल पाए थे बीएसई के डेटा के अकॉर्डिंग। जी हाँ, बीएसई के बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के डेटा के अकॉर्डिंग। अब एक चीज़ देखते हैं, इनकी जो डीलिस्टिंग होने वाली थी 9 तारीख तक उसका क्या था, प्रोसेस चलना था। इन्होंने उसका टाइम बढ़ाया, शाम तक किया, पहले दोपहर तक था तो वो शाम तक बढ़ाया गया था, शाम को 7 बजे तक। तो सात बज के बीस मिनट तक मात्र 125 करोड़ शेयर की ही यहाँ पे बिडिंग इनको मिली है। तो ये वेदांता जो है फेल हो गया है ऑलमोस्ट। ये देख लीजिए, क्लियरली मेंशन कर रखा है, the delisting offer of Vedanta limited has failed according to the data available on the stock exchange website. तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि क्लियरली मेंशन कर रखा है। सबसे पहली बात।
डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दिए गए हैं, Angel Broking, Zerodha, दोनों के दोनों आप लोगों को पता है ज़ीरो brokerage लेते हैं डिलीवरी के लिए और इंट्राडे के लिए ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर आप लोगों से चार्ज किए जाते हैं। तो लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और दोनों की सर्विसेज को एंजॉय करो। कि क्विकली मैं इस न्यूज़ को कवर करूंगा। तो सबसे पहले ये देख लीजिए, यहाँ पे LIC ने, LIC ने कहा है, मैंने कहा था LIC का साथ जो है ज़बरदस्त रिटेल निवेशक के लिए खुशखबरी लेके आया है। LIC के पास ऑलमोस्ट 24 करोड़ शेयर हैं इस कंपनी के, अकेले ही तो आप लोग लगा सकते हैं। अगर LIC ने बिडिंग कर दी होती तो 24 करोड़ शेयर चले जाते और वो वेदांता के पक्ष में चला जाता। लेकिन LIC का मानना है कि एटलीस्ट 320 रुपये पर शेयर तो इसकी कीमत होनी ही चाहिए। कितनी होनी चाहिए? 320 रुपये पर शेयर होनी चाहिए और उससे नीचे तो हम आने वाले हैं नहीं, ऐसा कहा है LIC ने। अब ये आप, मैंने पहले ही बताया था आप लोगों को, प्रमोटर के पास जो है कितने परसेंट शेयर होल्डिंग है कंपनी की, फिफ्टी परसेंटेज की शेयर होल्डिंग, और कितना उनको और चाहिए था डीलिस्टिंग के लिए फोर्टी परसेंट, जो कि वो अचीव नहीं कर पा रहे हैं। और ये न्यूज़ भी मैंने पहले ही आप लोगों को बता दी कि सात बजे तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया था, उसके बावजूद सात तारीख मतलब यस्टरडे नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को इवनिंग सेवन ओ क्लॉक तक एक्सटेंड कर दिया गया था बिडिंग प्रोसेस को, लेकिन उसके बावजूद भी नाइन्टी परसेंट जो बिड इनको चाहिए होती हैं डीलिस्टिंग के लिए वो इनको नहीं मिल पाई हैं। और ऐसा कहा जा रहा है कि एक या दो वर्किंग डे में जो भी शेयर्स आप लोगों के Demat अकाउंट से हट गए होंगे, अगर आप शेयर होल्डर हैं वेदांता के Demat अकाउंट से आप लोगों के गायब हो गए होंगे अगर आपने बिडिंग लगाई है तो। तो ऐसा माना जा रहा है कि एक या दो वर्किंग डे में, वन या टू वर्किंग डे में जो है आप लोगों के फिर से जो शेयर हैं आप लोगों के Demat अकाउंट में आ जाएंगे। और अब ये देख लीजिए जो अब फाउंडर हैं केजरीवाल रिसर्च के अरुण केजरीवाल जी, उनका भी कहना है कि लगभग जो है ये यहाँ पे हिंदुस्तान जिंक से जो dividend मिलने वाला था लगभग दस प्रतिशत के dividend yield के अकॉर्डिंग वो dividend मिल जाएगा। हिंदुस्तान जिंक ने हुआ क्या था कि हिंदुस्तान जिंक ने dividend अभी पे किया है किसको, हिंदुस्तान जिंक जो कि एक सब्सिडियरी कंपनी है वेदांता की, वेदांता के नीचे आती है हिंदुस्तान जिंक। तो हिंदुस्तान जिंक ने dividend पे किया है वेदांता को, तो वेदांता भी तो अपने शेयर होल्डर को dividend देगी, तो वेदांता अपने शेयर होल्डर को ऑलमोस्ट बारह रुपये पर शेयर के अकॉर्डिंग dividend डिक्लेयर कर सकती है कभी भी। और अगर करंट मार्केट प्राइस पे ये dividend yield देखी जाए तो यहाँ पे देख लीजिए जो ये रिसर्च एजेंसी के जो फाउंडर हैं अरुण केजरीवाल जी, उनका कहना है कि दस प्रतिशत की ये dividend yield रहेगी करंट मार्केट प्राइस पे। ज़बरदस्त यहाँ पे मतलब अच्छा खासा dividend मिल जाएगा।
LIC की बात मैंने पहले बताई थी आप लोगों को। LIC ने का कहना है कि तीन सौ बीस रुपये के हिसाब से हम दे देंगे। और कंपनी के जो प्रमोटर थे उन्होंने कितना दिया था फ्लोर प्राइस, सत्तासी रुपीज़ का ये फ्लोर प्राइस प्राइस दिया गया था, जो कि रिटेल निवेशकों को डुबाने वाला था, बहुत लो था। LIC का मानना है कि जो ये एक्चुअल प्राइस होना चाहिए इसका एटलीस्ट तीन सौ बीस रुपये के आसपास होना चाहिए। और बड़े-बड़े एनालिस्ट भी यही बता रहे थे, बड़े-बड़े एनालिस्टों का भी यही कहना था कि एटलीस्ट दो सौ पचास रुपये से तीन सौ पचास रुपये के बीच वेदांता के शेयर की वो वैल्यू लगा रहे थे। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ आपको कि पैसा यहाँ पे double से भी ज़्यादा हो जाएगा। सोमवार को माल आप यहाँ पे लपक लीजिए, dividend भी मिलने वाला है। यहाँ देख लीजिए कौन कह रहे हैं, ये अनिल सिंघवी जी कह रहे हैं, ये अनिल सिंघवी जी कह रहे हैं ये कि तीन सौ बीस रुपये के अराउंड तो ये शेयर होना ही चाहिए और इतना का बिडिंग के करीब तो करना ही चाहिए। तो ज़बरदस्त यहाँ पे dividend भी मिलने वाला है, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही इन्फॉर्मेशन दी थी कि dividend मिलेगा और सारे के सारे एक्सपर्ट ये बता रहे हैं। देख लीजिए, एक another proxy advisory firm S C S had asked investor to bid between rupees two thirty six and rupees three twenty. तो ये देख लीजिए दो सौ छत्तीस रुपये से लेकर तीन सौ बीस रुपये के बीच में बिडिंग करने के लिए कहा है किसने, एस सी एस जो कि एक प्रॉक्सी एडवाइजरी फर्म है, इन्होंने भी यही कहा है। तो यही न्यूज़ थी जो कि शेयर होल्डर के लिए ज़बरदस्त है। रिटेल निवेशक, अगर आप भी वेदांता के शेयर होल्डर हैं, आप लोगों के भी ज़बरदस्त है। और UPPER CIRCUIT यहाँ पे लग सकते हैं सोमवार से। अब लगातार यहाँ पे UPPER CIRCUIT आप लोगों को देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि इसकी फेयर वैल्यू बहुत हाई बताई गई है। फेयर वैल्यू तीन सौ बीस रुपये के आसपास ये बता रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।